नमस्कार दोस्तों Asv Knowledge चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, भारत के लिए आज की सबसे बड़ी अपडेट अफ्रीका की तरफ से निकल कर आ रही है। भारत ने अफ्रीका के एक बड़े सेक्टर से चाइना को जड़ से उखाड़ फेंका है और ये सेक्टर है रेलवे का। दरअसल हुआ क्या है कि आज से कुछ सालों पहले कई देशों में अपनी इकोनॉमिकल कॉलोनी बनाने के माइंडसेट से चाइना ने कई देशों में डेवलपमेंट के नाम पर बहुत बड़े रेलवे प्रोजेक्ट की शुरुआत की थी। इसके लिए चाइना ने इन देशों को कई बिलियन डॉलर्स का सॉफ्ट लोन इस शर्त पर प्रोवाइड किया था कि इन देशों को जितनी भी ट्रेन की नीड होगी वो सारी ट्रेन उन्हें चाइनीज कंपनियों से ही खरीदनी पड़ेगी। और जैसा आज तक होता आया है वही हुआ। घटिया क्वालिटी के चलते अपनी सर्विस पीरियड के कुछ महीनों के अंदर ही चाइना के लोकोमोटिव बुरी तरह से खराब होने लगे और 30% लोकोमोटिव तो एक साल भी ढंग से अपनी सर्विस नहीं दे पाए। और मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो जो लोकोमोटिव इन देशों के पास बचे हुए हैं, साल 2019 से लेकर अब तक ये कई बार रिपेयरिंग के लिए भी जा चुके हैं। इनके लोकोमोटिव में काफी ज्यादा वाइब्रेशन होना, अजीब सी आवाजें आना, मेन जोन पर क्रैक और चलते चलते बंद हो जाना, ये इनकी कुछ आम प्रॉब्लम्स है। और ये जो दिक्कतें चाइनीज लोकोमोटिव में आ रही थी, इसके लिए इन देशों के पास इनका एक ही सोल्यूशन था कि इन लोकोमोटिव्स को ये देश प्रॉपर तरीके से किसी दूसरे और बेहतरीन लोकोमोटिव से रिप्लेस कर दे, जिसके लिए कुछ अफ्रीकन देशों की तरफ से टेस्टिंग के लिए भारतीय लोकोमोटिव्स खरीदने शुरू कर दिए थे, ताकि वो ये देख सके कि जो हाल चाइनीज लोकोमोटिव ने इन देशों की रेलवे का किया हुआ है, क्या उस प्रॉब्लम से भारतीय लोकोमोटिव इन्हें निकाल पाएंगे या फिर नहीं। और जैसा सोचा था ठीक वैसा ही हुआ। भारतीय लोकोमोटिव ने चाइनीज लोकोमोटिव के आगे इतनी दमदार परफॉर्मेंस दिखाई है कि ये देश भारतीय लोकोमोटिव के दीवाने हो चुके हैं। और इन देशों की तरफ से भारतीय लोकोमोटिव के ऑर्डर्स बड़े नंबर पर रिपीट होने शुरू हो चुके हैं, जिससे रिलेटेड आर्टिकल आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, जिसके according South African country Mozambique ने भारत को 10 नए लोकोमोटिव का ऑर्डर प्लेस किया है। रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग बनारस लोकोमोटिव वर्क ने खुद इस बात को कंफर्म करते हुए ये स्टेटमेंट दी है कि Mozambique ने जो 10 लोकोमोटिव का ऑर्डर दिया है वो भारत के new gap gauge diesel locomotive है और इससे पहले भी सेम इसी तरह के 7 लोकोमोटिव भारत Mozambique को सप्लाई कर चुका है, जो कि चाइनीज लोकोमोटिव को रिप्लेस कर भी चुके हैं। पहले और अभी के लोकोमोटिव में फर्क बस इतना है कि पहले लोकोमोटिव 3000 हॉर्स पावर के लोकोमोटिव थे, लेकिन इस बार के लोकोमोटिव 33,000 हॉर्स पावर के होंगे। इस पूरे ऑर्डर की कॉस्ट लगभग 250 मिलियन होगी, जिसमें इन लोकोमोटिव पर भारत इन देशों को 2 साल की सर्विसिंग और मेंटेनेंस फ्री देगा। साथ ही भारत की तरफ से इन लोकोमोटिव को रेजिस्टेंस प्रूफ रखने के लिए स्टेनलेस स्टील का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ किया जाएगा, जो कि चाइना बिल्कुल भी नहीं करता। अब Mozambique को भारतीय लोकोमोटिव क्यों पसंद आए, तो इसका जवाब देते हुए Mozambique अथॉरिटीज ने कहा है कि चाइना के कंपैरिजन में भारतीय लोकोमोटिव के under state of the art driver cab है, जिसमें ड्राइवर के लिए इंटीग्रेटेड ग्राफिन स्क्रीन के साथ साथ कंप्यूटर कंट्रोल ब्रेकिंग सिस्टम है और ये वाइब्रेशन लेस होने के साथ साथ वेंटिलेशन, एयर कंडीशन और हीट सिंकिंग से इक्विप्ड है और इनमें भारतीय कंपनीज ने कैबिन क्रू की कंफर्ट का पूरा ध्यान रखा है। Mozambique के अलावा Nigeria, Uganda, Tanzania, केन्या और मोरक्को जैसे देश भी भारत के साथ लोकोमोटिव डील को लेकर बातचीत कर रहे हैं और कुल मिलाकर अभी तक अफ्रीकन देशों की तरफ से भारत को लगभग 100 इंडियन लोकोमोटिव के ऑर्डर दिए जाने की उम्मीद है, जिससे ये साफ हो जाता है कि धीरे-धीरे भारत अफ्रीका के रेलवे मार्केट से चाइना को जड़ से उखाड़ रहा है और अफ्रीका में चाइना की मोनोपोली को तोड़ने में भारत कांटे की टक्कर दे रहा है। अफ्रीका ही नहीं बल्कि Philippines, Bangladesh और श्रीलंका को मिलाकर टोटल 15 देश भारत से लोकोमोटिव परचेज करने की बातचीत कर रहे हैं। रिपोर्ट्स की माने तो अभी तक भारत को टोटल 2100 करोड़ के लोकोमोटिव्स के ऑर्डर मिल चुके हैं और अगर इन सभी देशों के साथ भारत की डील हो जाती है तो आने वाले 10 सालों में भारत का लोकोमोटिव एक्सपोर्ट 15,000 करोड़ से लेकर 20,000 करोड़ तक भी पहुंच सकता है। वैसे आपको क्या लगता है किस देश में भारत के सबसे ज्यादा लोकोमोटिव यूज किए जाते हैं? कमेंट करके जरूर बताना और जाने से पहले Asv Knowledge चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।